सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को, साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी उपायों के वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 10 जुलाई के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2078 मास चल रहा है आषाढ़ का, तिथि कृष्ण पक्ष की अमावस्या की तिथि है, शनिवार का दिन है, नक्षत्र है पुनर्वसु, योग है व्याघात और करण है नाग। <clears throat> तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए अविवाहित लोगों को विवाह आदि के रिश्ते आ सकते हैं, शादी की बात पक्की हो सकती है या बात चल सकती है। ओम रमाचिरताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। भाई बंधु के साथ वाद विवाद करने से आपको बचना चाहिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए क्रोध करने से बचें और वाहन चलाते समय आपको आज सावधानी रखनी होगी। ओम मूषक वाहनाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और निवेश से आपको दूर रहना चाहिए। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार का माहौल अच्छा रहेगा, लेकिन ध्यान रहे कि आपकी बातों से किसी को ठेस न पहुंचे। ओम मुनि स्तुत्याय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। गरीब व्यक्ति का अनादर अपमान करने से आपको बचना चाहिए। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार का माहौल अच्छा रहेगा और परिजनों का भरपूर सहयोग मिलेगा। ओम माइने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और क्रोध करने से आपको बचना चाहिए। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार का माहौल अच्छा रहेगा और परिजनों का भरपूर सहयोग मिलेगा। ओम विभुदेश्वराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। किसी का दिल दुखाने से आपको बचना होगा। <clears throat> कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए स्वास्थ्य अच्छा रहेगा और परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा का आयोजन भी आप कर सकते हैं। ओम विनायकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। बड़े वादे, बड़े कमिटमेंट करने से आपको बचना चाहिए। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए स्वास्थ्य अच्छा रहने से मन प्रसन्न होगा। अनावश्यक खर्च पर नियंत्रण आप आ, करें। ओम विधय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। निर्णय लेने में आपको जल्दीबाजी नहीं करनी चाहिए। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार में कलह होने की संभावना दिखती है। सेहत का ध्यान रखें। ओम विघ्न राजाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। पार्टनर से झगड़ा या वाद विवाद आप बिल्कुल न बढ़ाएं। धनु राशि, धनु राशि वाले जातक लोगों के लिए आज स्वास्थ्य का ध्यान रखें। छात्रों को शिक्षा तथा प्रतियोगिता में सफलता प्राप्ति के योग दिखाई देते हैं। ओम वाणी प्रदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और कार्य की अनदेखी करने से आपको बचना चाहिए। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा। ओम वागीशाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। कार्य की गुप्त बात आप हर किसी से चर्चा न करें। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार में कलह क्लेश की स्थिति दिखती है, उसको आपको अपनी सूझबूझ से बचाना होगा। ओम वरदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। मानसिक थकान और उदासीनता को आप अपने ऊपर हावी न होने दें। मीन राशि, मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए परिजनों का भरपूर सहयोग मिलेगा। स्वास्थ्य सुख बेहतर होगा। ओम लंबोदराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी का दिल दुखाने से आपको बचना चाहिए।
तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियाँ क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं बताऊंगा कि अगर आपके घर का वास्तु ऐसा होगा, वास्तुशास्त्र के नियमों के आधार पर होगा, तो आपका भाग्योदय होने से कोई नहीं रोक सकता। तो क्या है वो प्रमुख नियम, आइए समझ लेते हैं। यदि कोई घर वास्तु के अनुसार बना हो तो आप अधिक ऊर्जावान बन सकते हैं। यह सकारात्मक ऊर्जा काम के साथ ही भाग्योदय में भी सहायक होती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार ऐसा माना जाता है कि घर का हर एक कोना वास्तु अनुरूप अगर होगा तो घर में आने वाले हर व्यक्ति को बहुत मानसिक शांति अनुभव होगा और घर में रहने वाले हर सदस्य की उन्नति, तरक्की समय-समय पर होती रहेगी। कुछ खास नियमों का ध्यान आपको अपने घर के निर्माण के समय या घर का जब आप इंटीरियर डिसाइड कर रहे हो उस समय ज़रूर रखना चाहिए। क्या है वो बातें, समझ लीजिए। घर की पूर्व दिशा ऐश्वर्य और ख्याति के साथ साथ सौर ऊर्जा प्रदान करती है, अतः भवन निर्माण में इस दिशा में अधिक से अधिक खुला स्थान रखना चाहिए। इस दिशा में भूमि नीची होनी चाहिए। दरवाजे और खिड़कियां भी पूर्व दिशा में बनाना उपयुक्त रहता है। बरामदा, बालकनी, वॉश बेसिन आदि इस दिशा में रखने चाहिए। बच्चे भी इसी दिशा में मुख करके अध्ययन करें तो अच्छे अंक अर्जित कर सकते हैं। पश्चिम दिशा में टॉयलेट बनाएं। यह दिशा सौर ऊर्जा के विपरीत की दिशा होती है, अतः इसे अधिक से अधिक बंद रखना चाहिए। ओवरहेड टैंक इस दिशा में आप बना सकते हैं। भोजन कक्ष, अतिथि कक्ष, ड्राइंग रूम भी इस दिशा में आप बनाएं तो ये ज़्यादा उत्तम होता है वास्तुशास्त्र के अनुसार। उत्तर दिशा से चुंबकीय तरंगों का भवन में प्रवेश होता है। चुंबकीय तरंगें मानव शरीर में बहने वाले रक्त संचार और स्वास्थ्य को प्रभावित करती हैं। स्वास्थ्य की दृष्टि से इस दिशा का प्रभाव बहुत अधिक बढ़ जाता है। स्वास्थ्य के साथ ही यह धन को भी प्रभावित करती है। इस दिशा में निर्माण करते समय विशेष बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। उत्तर दिशा में भूमि मुख्य रूप से नीची होनी चाहिए तथा बालकनी का निर्माण भी इस दिशा में किया जाना चाहिए, वो बहुत ही लाभकारी होता है। उत्तर पूर्व दिशा में देवताओं का निवास होने के कारण यह दिशा दो प्रमुख ऊर्जाओं का समागम का क्षेत्र होता है। उत्तर दिशा और पूर्व दिशा दोनों इसी स्थान पर मिलते हैं, इसीलिए इसको उत्तर और पूर्व का कोना कहते हैं। अतः इस दिशा में चुंबकीय तरंगों के साथ साथ सौर ऊर्जा की शुभता भी प्राप्त होती है, इसलिए इसे देवताओं का स्थान अथवा ईशान कोण भी कहा जाता है। घर का मुख्य द्वार अगर इस दिशा में हो तो इसे बहुत ही शुभकारी वास्तु का संयोग मानते हैं। उत्तर पश्चिम दिशा में भोजन कक्ष बनाएं। यह दिशा वायु का स्थान होता है, अतः भवन निर्माण में गौशाला, बेडरूम, गैराज इसी दिशा में बनाना हितकारी होता है। कार पार्किंग वगैरह आज के समय में आप बनाते हैं। यहाँ सेप्टिक टैंक बनाना भी बहुत उचित होता है। सेवक कक्ष यानी नौकरों का, घर के कर्मचारियों का कमरा भी इस दिशा में आप बनाएं तो ज़्यादा बेहतर होता है। वो आज्ञाकारी होते हैं, कभी भी मालिक को धोखा नहीं देते।
दक्षिण पश्चिम दिशा में मुखिया का कक्ष सबसे अच्छा वास्तु नियमों में माना जाता है। इस दिशा को राक्षस अथवा नैऋत्य देव का स्थान माना जाता है, इसीलिए इसको नैऋत्य कोण कहा गया। नैऋत्य देवता का ये स्थान होता है। परिवार के मुखिया का कक्ष, परिवार के जो मुखिया होते हैं उनका इसी स्थान में शयन करना, इसी स्थान में निवास करना, उनको अपना प्रधान कक्ष बनाना, जिसे अंग्रेजी में मास्टर बेडरूम कहते हैं, घर के मुखिया का, हेड ऑफ द फैमिली का, साउथ वेस्ट कॉर्नर में, दक्षिण पश्चिम के कोने में, वो बहुत ही शुभ होता है। सीढ़ियों का निर्माण भी इसी दिशा में होना चाहिए। इस दिशा में खुलेपन जैसे खिड़की, दरवाजे आदि बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। किसी भी प्रकार का गड्ढा, शौचालय अथवा नलकूप यानी बोरिंग वगैरह साउथ वेस्ट में किसी भी तरीके से गलती से भी आप न बनाएं। इस दिशा में वास्तु के अनुसार ये सारी चीज़ें वर्जित बताई गई हैं। दक्षिण पूर्व दिशा में किचन बनाना सबसे उपयुक्त होता है। यह दिशा अग्नि की प्रधान दिशा होती है, इसलिए इसमें दक्षिण पूर्व दिशा में आग्नेय कोण जिसे कहा गया, दक्षिण पूर्व दिशा में पूर्व मुख की ओर करके पूर्व मुखी प्लेटफॉर्म होना चाहिए। जब भी घर में गृहिणी खाना बनाए तो उनका मुख पूर्व दिशा की ओर हो, सबसे उचित यही होता है। चारों दिशाओं में कोई भी दिशा खाना बनाने के लिए अगर आप बात करेंगे तो वो कोई भी दिशा का चयन आप नहीं कर सकते हैं, सिर्फ पूर्व एक दिशा है जिसका आप चयन कर सकते हैं। अगर उत्तरमुखी प्लेटफॉर्म बनता है, उत्तर दिशा की ओर मुख करके आप खाना बनाते हैं तो उससे कर्ज बढ़ता है। पश्चिम मुखी आप अगर भोजन बनाते हैं, पश्चिम दिशा की ओर वेस्ट फेसिंग आपका प्लेटफॉर्म है, आप खाना वेस्ट फेसिंग बनाते हैं तो ऐसे में रोग की स्थिति बढ़ती है। और दक्षिण मुखी अगर आपका प्लेटफॉर्म है, दक्षिण दिशा की ओर आप मुख करके भोजन बनाते हैं, तो हमारे हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में दक्षिण मुख भोजन सिर्फ यम का भोजन दस दिन के लिए बनता है, जब परिवार में किसी की मृत्यु होती है, उसको शोक का भोजन बोलते हैं। तो अगर उत्तर होगा तो कर्ज होगा, पश्चिम होगा तो रोग होगा, और दक्षिण मुखी आपका प्लेटफॉर्म होगा तो शोक की स्थिति होगी। तो सिर्फ पूर्व और एकमात्र दिशा बचती है पूर्व, इसके अलावा और कोई उसका ऑप्शन नहीं होता। पूर्व का प्लेटफॉर्म होगा वो तो हर तरीके से आपको उन्नति और ऐश्वर्य तरक्की देगा, उससे बेहतर शास्त्रों में कुछ नहीं बताया गया है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे YouTube चैनल से प्राप्त होती हैं वह निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप हमारे वीडियोस को देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए, देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
हर हर महादेव मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मेरे चमत्कारी उपाय, ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र, दैनिक राशिफल, व्रत त्योहार, वैदिक पूजा पाठ के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए। परेशान बिल्कुल भी ना हो, जीवन में यदि समस्याएं हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है।
तो यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी
आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।